कर्णोज से समाजवादियों का बहुत गहरा और पुराना रिष्टा रहा है और जो सम्मान कर्णोज ने मुझको दिया है और अखलेश जी को दिया है उसका मैं अभार व्यक करती हूँ और यह कहना चाहूँगी कि जिस तरह इस छेत्र का विकास लगातार पिछले 15-20 सालों में होता आया है आगे भी 15-20 सालों तक होता रहेगा अब जितनी हमारी थोड़ी बहुत माता यहां मौझूद है और जितने भी लोग यहां पे हैं जिनके बच्चे हैं तो मैं पूछना चाहूँगी यहां पे जितने भी लोग भरस्त हैं क्या क्या क्योंकि मैं खुद एक माह हूँ तो मैं पूछना चाहूँगी कि आप लोग कि अपने बच्चों को चौकिदार बनाना चाहते हैं। कली UPSC के रिजल्ट आये हैं और हम जानते हैं कि हमारे बच्चे अधिकारी बनने जा रहे हैं। तो जो लोग मानते हैं कि देश के वो हर बच्चे को चोकिदार बना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूँगी वे सरासर गलत है हमें चाहिए एक अच्छी सरकार को चाहिए है कि वो शिक्षा की तरब बच्चों के ध्यान दे उन्हें ऐसे अफसर दें जिसे कि वो हर खुद पढ़ लेके अपने पैरों में खड़े हो सके और इसी के साथ 2017 में जब नोट बन भी हुई थी तो कहा गया था कि इससे आतंगवाद खतम हो जाएगा नकसलवाद खतम हो जाएगा कालाधन खतम हो जाएगा लेकिन आज सबसे जादा अगर आतंगवाद कश्मीर में है और रोज हमारा एक नौजवाद रोज हमारा एक जवान फौच का जवान रोज एक शहीद हो रहा है तो ये मैं समझती हूए मौचूदा सरकार की नकामी है कि रोज पुल्वामा की घटना बहुती दुखदाई थी लेकिन पुल्वामा की घटना के बाद भी लगातार हमारे जवान वहाँ पे शहीद हो रहे है लगातार आतंगवाद बढ़ रहा है और मौचूदा सरकार को ये मानना पड़ेगा कि उनकी सरकार जब से आई है हमारे शहीदों की शहादत में बढ़ोतरी लगातार होती रह रही है। अब महिलाओं के साथ लगातार उत्तर पदेश में अपराद बढ़ रहे हैं। 2017 से आज 2019 है इस सरकारों ने ना केंद्र की सरकार ने और ना राज्य की सरकार ने कुछ किया है और लगातार और कल को मत्रौ की घटना ही आप जानते होंगे किस तरह एक महिला कॉंस्टेबल के बार तिजाब डाल दिया गया उसको जुलसा दिया गया। तो ऐसी नाकारा सरकार को मैं समझती हूँ हम सब मिलके हटाने का काम करेंगे और एक और इस देश को एक नई दिशा और एक वातावरन देने का काम करेंगे। और जूटे वादो वाली सरकार कप जाने का समय आ गया है। मैं आप सभी से पूरी उमीद करती हूँ। मुझे पूरी उमीद है कि इस बार ज्यादा से जादा लोग आप बटन दबा के समाधवादी पार्टी को विजई बनाएंगे। और मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी। मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी। मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी। मायवती जी का और शसी संद्रम इश्रा जी का जो आज यहां पर आप आए हैं। इतना समय निकालके यहाँ पर आके हमारे कारणोंक्रम में आपने उपस्तिती दी है, मैं आपका अभार और धन्यवाद देती हूँ और आप सभी को बहुत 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 धन्यवाद। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले